हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज बना रहा हूँ मैं Pakodi, आप देख सकते हैं। और जो Pakodi बनाऊंगा मैं ये बनाऊंगा पहाड़ी स्टाइल में। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कुछ सब्जी ली है। तो दोस्तों चलो इनको काटना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं प्याज को काट रहा हूँ और प्याज को काटूंगा मैं गोल गोल तरीके से, यानी कि स्लाइस कट में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैं कितने मोटे मोटे काट रहा हूँ, क्योंकि हमें पकौड़ियाँ बनानी है। तो Pakodi के लिए सबसे बेस्ट रहती है मोटी मोटी। तो दोस्तों अभी काट रहा हूँ मैं आलू, और आलू को काटूंगा मैं बारीक स्लाइस कट में। आप देख सकते हैं पतले पतले छोटे छोटे पीस कर रहा हूँ मैं आलू के। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने सारे आलू काट दिए हैं। और इसी प्रकार से मैं अब गोभी भी काटूंगा, फूल गोभी, और इनको भी मैं बड़े बड़े पीस करके काट दूंगा, क्योंकि दोस्तों हमें इसकी Pakodi बनानी है। तो दोस्तों हमारे सब्जी सारी कट गई है, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया कट रखी है। तो दोस्तों सब्जी तो हमारी कट गई है। अब काटेंगे दोस्तों धनिया, और धनिया को हमें बारीक चॉप करना है, यानी कि बारीक काटना है। तो आप देख सकते हैं मैं कितने बढ़िया तरीके से धनिया मैंने बारीक काट दिया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने धनिया काट दिया है और ये यहाँ पे मैंने सारी सब्जियाँ धो के तैयार कर दी है। अब इसमें डालूंगा मैं सबसे पहले धनी धनिया, और आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने धनिया डाला। और अब डालूंगा मैं इसमें मसाले, जो दोस्तों मैंने मिक्स मसाले डाले हैं। दोस्तों थोड़े से मिक्स मसाले मैं इसमें और डाल दूंगा, और ये मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। दोस्तों अब डालूंगा मैं इसमें नमक, ये मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाला है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे इसमें सारे मसाले तैयार हो गए हैं। अब डालेंगे दोस्तों इसमें बेसन, ये मैंने थोड़ा बेसन डाला है, थोड़ा सी और डाल दूँगा। और लगता है मेरी वेजिटेबल्स ज़्यादा है तो थोड़ा मैं इसमें और डाल दूँगा। तो चलो दोस्तों अभी हमारा सारा तैयार हो गया है। इसमें मैंने डाला है अभी लाल मिर्च। तो चलो दोस्तों चूल्हे में रखते हैं कढ़ाई, जब तक हमारा बैटर बनता है पकौड़े का तब तक इसमें हम तेल डाल देंगे और अच्छा सा गर्म हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने इसमें डाला तेल, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो चलो दोस्तों एक तरफ से हम बैटर बनाना स्टार्ट करते हैं और इसमें डालेंगे हम पानी और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। दोस्तों Pakodi के बैटर बनाने के दो तरीके होते हैं। एक तो होता है पहले ही बैटर बना के तैयार किया जाता है, और एक होता है जैसे मैं अभी बैटर Pakodi सब्जी के साथ बना रहा हूँ। तो दोस्तों ये वाला भी सबसे बढ़िया होता है कि इस पर पता चल जाता है हमें कि हमारे सब्जी के साथ हमें कितनी कोटिंग करनी चाहिए, यानी कितना बैटर हमें लगाना चाहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा कितना अच्छा बैटर लगा है। हमें वेजिटेबल्स पे यानी सब्जियों पे हमें ज़्यादा बैटर नहीं लगाना है, उससे क्या होता है कि हमारी पकौड़ियाँ ज़्यादा क्रिस्पी नहीं होती, यानी कि क्रंची नहीं होती है। तो चलो दोस्तों तेल हमारा गर्म हो गया है, पकौड़ियाँ फ्राई करना हम स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों इसमें अब धीरे धीरे से हम सारी सब्ज़ी डालते रहेंगे और आप देख सकते हैं हमारा तेल कितना परफेक्ट गर्म हो रखा है। तो जितना हमारा तेल है उस हिसाब से हम इसमें पकौड़ियाँ बनाने के लिए डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कितनी बढ़िया आग जल रखी चूल्हे में। और ये पकौड़ियाँ जो बन रही है ये पहाड़ी स्टाइल में बन रही है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसको हम अच्छे से हिलाएंगे क्योंकि नीचे जल सकते हैं। तो दोस्तों ये जहाँ पे जो ये ब्राउन हो रखा है तो ये दोस्तों प्याज है। आप ये मत सोचना कि पकौड़ियाँ जल रखी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी कोटिंग हो रखी है और कितनी बढ़िया हमारी पकौड़ियाँ बन रही है। आप देख सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं दोस्तों कितनी बढ़िया कोटिंग हो रही है और पकौड़ी हमारी एक नंबर की बन रही है दोस्तों। अब दोस्तों हमारी पकौड़ियाँ तैयार हैं, इनको हम निकाल देंगे और एक प्लेट में डाल देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया पकौड़ियाँ हमारी बन रही है। तो चलो दोस्तों दोबारा फिर फ्राई करते हैं। ये हमने फिर तेल में डाला और ये हमने सारी यहाँ पे तेल में डाल दी है। तो इसको भी इसी तरीके से हम फ्राई करेंगे दोस्तों, क्योंकि जब हम पकौड़ियाँ फ्राई करते हैं तो हमें और तेल की आंच ज़्यादा नहीं रखनी है, इससे हमारे पकौड़े कच्चे रहते हैं। तो, तो तेल हमें ज़्यादा हीट में नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी बढ़िया तरीके से यहाँ पे पकौड़ी बनाई जा रही है दोस्तों। तो पहले से आप देख सकते हैं हमारी पकौड़ी कितनी अच्छी फ्राई हो गई है। तो दोस्तों ये जो मेरी स्टाइल है ये पहाड़ी स्टाइल है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये भी तैयार हो गई है। तो दोस्तों सारी पकौड़ियाँ मैंने तैयार कर ली हैं। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया और कितनी लाजवाब हमारी पकौड़ी यहाँ पे बनके तैयार हो रखी है। तो दोस्तों लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना और वीडियो कैसी लगी दोस्तों ज़रूर कमेंट्स करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। दोस्तों कैसी लगी रेसिपी?